दूसेटी इंडिया आप कह सकते हैं कि एक तरह से दो धड़ा इस पूरे मामले में बढ़ता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है बड़ी संख्या में बरेली में भी अब लोग सड़कों के उपर उतरे हुए हैं यहाँ पर नारे बाजी की जा रही है और जाहिर से बाते इसमें उन लोगों का हा दिली आनकी बहुत अलग नहीं है पास में है अल्दवानी के तो कैसे सटा हुआ बरेली जो अल्दवानी से वहाँ पर भी इसमें यह प्रदर्शन सड़कों पर उतर करके लोग कर रहे हैं यह बरेली से सीधी तस्वीर हम आपको दिखा रहे है इस पूरे मामले में अपडेट जो है आपको बता दें तोकी रजा की यहाँ पर गिरबतारी के लिए पुलिस पहुंची हुई है और यह उनी के समर्थक हैं जो इनकार कर रहे हैं जो यह नहीं चाहते हैं कि उनकी गिर अर्तन में यहाँ पर नारे बाजी की जा रही है तेहादे मिलत काउंसल प्रमो कमौलाना तौकी रजा उनी की गिरबतारी के लिए पुलिस पहुंची थी और बड़ी संख्या में अब लोग तौकी रजा के साथ दिखाई दे रहे हैं यहां साड़कों पर यह जो तौकी र अब जो पर दोशिश कर रहा है नहीं अब जो पर पाइंट पर जो पर दोशिश कर रहा है थी और उसके बाद जेल भरो आंदोलन करके अपनी गिरफतारी के बाद भी उन्होंने कई थी बस तौकी रजा की सामूई गिरफतारी के अलान के बाद पुलिस ने एतियाती कदम उठाने के लिए उनकी गिरफतारी के लिए जब पहुँची तो एक ऐसे उनके समर्थक बरेली की सड़कों के उपर इस वक्त उत्रे हुए हैं और उस गिरफतारी का तो विरोत करी रहे लारे बाद यह पर कैसे हो रही है और कितनी बड़ी संख्या में बड़ी परियों कितनी बड़ी संख्या में तौकी रजा के समर्थन के लिए ये लोग पहुचे होए हैं वो तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा हे हैं हंगामा भारी हंगामा बरेली की सड़कों पर इस वक तौकी रजा की गिरफतारी के लिए पुलिस का पहुँचना और फिर यह आप देखिए कैसे उनके समर्थकों का हुजूम या सरकों के उपर इस वक्त दिखाई दे रहा है ये सबी लोग तौकी रजा के समर्थक हैं उनको पुलिस पकाड़ने बसीसी के लिए यह यहाँ पर हुजूम उमड़ा हुआ है और तौकी रजा के समर्थर में यहाँ पर नारे बाजी की गई है कल पहुँचे थे तौकी रजा ने प्रेस कॉंफरेंस की थी बाखायदा और उसी में तमाम तरह के बरकाओ बयान उनकी तरफ से कहा गया था ये तक कह दिया था तौकी रजा न उनका वो भड़काओ बयान और फिर ऐसे ही बयान वो और न दे सके इसले पुलिस पहुची थी उनकी गिरफतारी के लिए अब ये आप देखिए कैसे ये सारे समर्थक है इस पार से उस पार तक ये जितने लोग आपको यहाँ पर दिखाई दे रहें ये तौकी रजा के सम तक है और वो नहीं चाहते हैं कि पुलिस तौकी रजा को ले जाए लेकिन वही भड़काओ बयान और उसके बाद आप देखिए इस्थिती क्या हो गई है बस यही इस्थिती ना हो जाए इसी के लिए तो पुलिस पहुची थी इसी के लिए पुलिस पहुची थी और सामू इसी इतन calendar रने कर दूद्यां सब्सक्रeायरे के लिए उसी सामूषी घरतारी कर देखा को दिखाए दे रहें हैं और और दूसरी तरफ उनATE tuck有點 समर्थ Hatte देते हुए दिखाई दे रहे हैं तो यह सामोई गिरफतारी है तौकी रजा के साथ-साथ उनके जितने समर्थक हैं अब वो भी गिरफतारी दे रहे हैं इतियादे मिलत काउंसल प्रमुक है मौलाना तौकी रजा उनकी की गिरफतारी और उनके साथ यह कितना बड़ा उनके समर्थकों का अब वो भी गिरफतारी के लिए निकल चुके हैं तो कल तौकी रजा ने जो बाते कही थी प्रेस कॉन्फरेंस में और सामुई गिरफतारी की भी बात कही थी अब वही इन तस्वीरों में दिखाई भी दे रहा है एलान उनकी तरफ से क्या गया था पूरे देश में जेल भरो अंदुलन करके अपनी गिरफतारी वो देंगे ये बाखाईदा प्रेस कॉन्फरेंस उन्होंने करके बात कही थी आप देख लिजे तौकी रजा और उनके समर्थक सामुई गिरफतारी का कल एलान और आज वही गिरफतारी इस वक्त सामुई गिरफतारी क्योंकि बड़ी संख्या में उनके समर्था कहन तस्वीरों में उत्तरप्रिदेश के बरेली के तस्वीर हम आपको दिखा रहे वो जो बड़काओ बयान था तौकी रजा का वो भी न्यूज एटीन इडिया की स्क्रीन पर इस वक्त आप देख सकते हैं ग्यानवापी के उपर भी बड़काओ बयान दिया गया था तौकी रजा की तरफ से बाबरी देदी ग्यानवापी नहीं देंगे तौकी रजा ने ये बात कही है बाबरी पर सब्र किया अब हिंदू सब्र करें ये ग्यानवापी के लिए वो बोल रहे हैं सडकों पर लड़ेंगे ग्यानवापी की लड़ाई ये तमाम मलकाओ बयान तौकी रजा के इसके साथ स से अपने समर्थकों से तौकी रजाने अपील की थी इन तमाम बेज बेमानियों से एक बेचैनी का माहल बना हुआ है पूरे देश में सिर्फ मुसल्मानों में नहीं गहर मुस्लिमों भी में भी इन चीजों को लेकर काफी बेचैनी है तो इस बेचैनी को दूर करने के लिए खौफ Western क촉 दूर करने के लिए हमने जएल भरो अंदोलन कल बरेली से शुरू करने जा रहे हैं और इसे इंशालला देश व्यापी इस अंदोलन को बनाया जागा और इन तमाम बेर माईंव को जाकर किया जा जागा नीन तमाम बेरिसे खिलाफ गिरफतारिया दी जाएंगी सुना रहे हैं तौकी रजा का बयान सुनकर ये लग रहा है कि तौकी रजा शांती की बात कर रहे हैं लेकिन आखिर उनका मकसद क्या है ये किसी से भी छुपा नहीं है और इसी लिए इसी लिए उस मकसद की ये तस्वीर भी सामने है पुलिस से किसी कि मजाहिमत नहीं होनी चाहिए जहां हमें पुलिस और परशासन का भी सहयोग करना है अपने शहर के अमन की भी हिफाज़त करनी है जिला परशासन से जिला पुलिस से किसी किसी कि मजाहिमत नहीं करेंगे अब वल तो मुझे यकीन है कि पुलिस रोकने की कोशिश नहीं करेगी लेकिन अगर रोकने की कोशिश की जाए तो जहां भी रोका जाए आप वहीं धरने पर बैट जा और वहीं अपनी गरफतारी का उनसे मांग करें कि यहीं हमें गरफतार कर दिया जाए तो यह देखिए एक के बाद एक बढ़काओ बयान तौकी रजा की तरफ से कोई कह रहे हैं कि जहां पर भी रोका जाए पहले तो शायद पुलिस रोके की नहीं लेकिन जिस जगह भी तुम्हें रोका जाए बस महीं पर बैट जाओ साड़क पर बैट जाओ गिरफतारी महीं पर दो यह सारी बाते तौकी रजा किये के करके हमने आपको सुनाई अब न्यूज एचिन इंडिया के अमित मेरे साथ इस वक्त जोड़ गए हैं उनका भी में रुखा लेती हूं पर उत्तर पर इस पुलिस के जवानों की तहनाती है और लगातार भूं से भी मज़े रखी जारी है फिलाज जो तौकी रजा अपने घर से निकले है उसके बाद नवाज अदा की है नवाज अदा करने के बाद बड़ी तालाद में उनके समर्चकों के साथ वह आगे किस तरीके से हमने उनके पूराने विवाद्र भालाज देखे हैं और लाल डुष अडवानी को दीगे तो उस दोरान किसरे को विवाद भयाना जोले अधर अपने दहने आइने और तौकी रजा का ये आदत है और तौकी रजा को फिलालन को पुलिस ने रोप दिया है और हुए अपने बारी सबर्सकों को उसके साथ वहीं बरेली में जहां रुका गया है वहीं से वह गिरिफ्तारी देंगे और जिस तरीके से तरफीर रजा ने ऐलान किया था उसको देखते हुए पूरे उस्तर परदेश में कि नवाज के पाद अलर्ट डारी किया गया था हर चप कि से बीचे कल हल्दोवानी में हमने पस्थरवाजी देगी थी उसके बाद से लगतार अलर्ट जारी किया गया था समय दर्सक्री में और उसके बाद वहीं बलेली में तो कि अपने आपको बड़े मसीहा के तौर पे बताते हैं कि वह मुसल्मानों तो जाहीर तो पर ऐसे सम हम खंद रसे समय और को जालर्ट थी निससार क här झाल झाल